हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट सेवन स्टैंडर्ड के लिए वीडियो लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे सेवन स्टैंडर्ड के लिए Geography सब्जेक्ट का एक न्यू चैप्टर की शुरुआत कर रहे हैं। फ्रेश चैप्टर है, फ्रेश एंड बेहतरीन बोल सकता हूं मैं इस चैप्टर को, क्योंकि ये चैप्टर पढ़ोगे तो काफी ज्यादा नया नया चीजें के इंफॉर्मेशन आपको मिलने वाला है। तो चैप्टर का नाम देख सकते हो Natural Regions. तो इस चैप्टर का आज हम लेकर आ गए हैं लेक्चर नंबर वन। जी हाँ दोस्तों, ये चैप्टर में हम क्या पढ़ने वाले हैं, सबसे पहले थोड़ा सा मैं आपको हिंट देना चाहूंगा। Natural Regions की बात करें, जैसे कि आप जानते हो कि हमारा जो पृथ्वी है, हमारा जो पृथ्वी है, अगर हम नॉर्मल एक छोटा सा मैं डायग्राम बनाने की कोशिश करूंगा हमारे अर्थ का, तो हमारा गोल सा समझ लो अर्थ है, तो उसके अंदर बहुत सारे लेयर्स होते हैं, हमको पता है। जैसे बीच का जो लाइन होता है उसको इक्वेटर बोलते हैं, और उसका जो, आ, जो लैटिट्यूड जो हम लोग बोलते हैं वो क्या होता है, जीरो डिग्री होता है, ये आप सब जानते हैं। फिर उसके ऊपर अगर आप जाओगे तो ऊपर से आप कुछ एंगल्स दे सकते हो उनको, मतलब डिग्री दे सकते हो, तो ऐसे करते करते ये नाइन्टी तक जाता है, आप सब जानते हैं। उसी प्रकार ये ऊपर नॉर्थ की तरफ था तो नीचे साउथ की तरफ भी जाता है। यानी इस प्रकार से आप अगर एक लाइन खींचने की भी कोशिश करोगे तो इस प्रकार से हम लोग क्या कर सकते हैं, लैटिट्यूड जो है बना सकते हैं। मैंने अपने हाथों से बनाया है, इसके लिए मेरा जो, जो डायग्राम बना है वो एकदम नीट एंड क्लीन नहीं बना है, लेकिन आप लोग अगर बनाना चाहोगे with the help of your rounder and the scale आप बना सकते हो, बहुत अच्छी तरीके से बनेगा, ठीक है ना। तो ये मैंने एक रफ बनाया, जस्ट आप, आपको मैं एक्सप्लेन करने के लिए बना रहा हूँ, इस प्रकार आपको समझने की कोशिश करना। ये ऊपर का साइड नॉर्थ है, नीचे का साइड साउथ है, ये आप लोग जानते हो। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि आपका जो अर्थ है, लैटिट्यूडनल पॉइंट ऑफ व्यू अगर हम कंसीडर करेंगे तो हर एक का एक रीजन होता है। यानी कि समझ लो जीरो से लेके ये ऊपर का पांच, पांच डिग्री पकड़ लो, उसके ऊपर दस डिग्री, पच्चीस डिग्री, पैंतीस डिग्री, जितना डिग्री पकड़ना है नॉर्थ की तरफ, उसी प्रकार साउथ की तरफ। तो हर एक डिग्री के हिसाब से जो लोकेशन आ रहा है, समझ लो आप यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैं बोलता हूँ कि ये सिक्सटी फाइव डिग्री है, समझ लो, ठीक है। तो सिक्सटी फाइव डिग्री का ही समझिए जो लैटिट्यूड वाला लाइन है, यहाँ पे जो भी कंट्रीज आ रहे होंगे, यहाँ पे जो भी कंट्रीज आ रहे होंगे, हो सकता है वहां का जो एटमॉस्फेयर हो वो बाकी जगह से अलग हो, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो कहने का मतलब यह है कि जहां जहां पे भी आप जाओगे पूरे अर्थ के, अ, लोकेशन के हिसाब से, वहां पे आपको अलग-अलग नेचुरल इन्वायरमेंट देखने मिलेगा, अलग-अलग नेचुरल रीजन देखने मिलेगा। तो हर जगह का एक अलग-अलग अपना अपना, अ, रीजन होता है। किधर पे क्लाइमेट अलग होता है, किधर पे ह्यूमन लाइफ अलग होती है, किधर पे रहने का तरीका अलग होता है, किधर पे नेचुरल वेजिटेशन अलग होता है, यहाँ पे एनिमल्स अलग तरीके से रहते हैं। तो हर जगह आप पूरे वर्ल्ड में कहीं पे भी चले जाओ, अर्थ के कहीं पे भी किसी भी कोने में चले जाओ, आपको जो एनवायरनमेंट है वो जो है अलग-अलग देखने मिलती है। कहीं कहीं पे सिमिलैरिटीज भी होती है, यानी कि बहुत सारी जगह आपको देखने मिलेगा अलग-अलग लोकेशंस के हिसाब से, डिग्री के लोकेशन के हिसाब से आपको कुछ सिमिलैरिटीज भी देखने मिलेगी, लेकिन ज्यादातर आपको जो है वो डिफरेंसेस देखने मिलेगा। तो यही सब चीज आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करने वाले हैं। ये वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एंड तक देख लेना। साथ में आप प्लेलिस्ट को चेक कर सकते हो दोस्तों, क्योंकि प्लेलिस्ट में आपके बाकी के जो सब्जेक्ट्स हैं, जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बात करें, पूरा साइंस कंप्लीट हो चुका है, पूरा मैथ्स कंप्लीट हो चुका है, हिस्ट्री, Geography, सिविक्स जो है वो ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है, तो आप चेक कर सकते हो। अच्छे से पढ़ाई करते रहना, एग्जाम नजदीक है, जितना हो सके उतना पढ़ाई कर लेना दोस्तों, और कंसेप्चुअल नॉलेज को क्लियर करना। बेस्ट क्वालिटी एजुकेशन हमने प्रोवाइड किया है। अब आते हैं टॉपिक के ऊपर। अब जैसे कि जैसे मैंने अर्थ का एक्सप्लेन कर दिया, तो हम यहाँ पे एक्सप्लेन करेंगे रीजन के हिसाब से। तो पहला जो रीजन है यहाँ पे अगर मैं आपको बात बताऊं बताऊं तो पहला जो रीजन है उसको हम लोग बोलते हैं टुंड्रा रीजन। अब ये टुंड्रा रीजन है क्या एग्जैक्टली? ये टुंड्रा रीजन की अगर मैं बात करूं, ये एक ऐसा रीजन है जो कि लोकेशन पॉइंट ऑफ व्यू अगर मैं बात करूं तो 60 से लेकर 90 डिग्री तक आता है। मतलब समझ लो कि चलो इसको मैं 60 डिग्री मान लेता हूं, ठीक है, इसको मैं मान लेता हूं यहाँ पे, इसको मैं 60 डिग्री मान लेता हूं, और ये टॉप वाला तो आपको पता ही 90 डिग्री होगा। तो ये 60 से लेकर 90 डिग्री मतलब ये वाला हिस्सा, ये जो पूरा हिस्सा है 60 और 90 के बीच में, यानी ये जो पूरा हिस्सा है, नॉर्थ की बात कर रहा हूं मैं, टुंड्रा रीजन क्या बोल रहा हूं मैं, 60 डिग्री से लेके 90 डिग्री नॉर्थ में जो हिस्सा है, नॉर्थ है ना ये वाला पार्ट, यहां से ये पूरा इक्वेटर का लाइन है, ये इसके ऊपर नॉर्थ है, तो ये जो पूरा हिस्सा है यहां से लेके यहां तक का, इसमें जो रीजन आ रहा है, जो जगह है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, टुंड्रा रीजन कहते हैं। समझ में आया? ये लोकेशन आपको याद रखना है। टुंड्रा रीजन कहां से कहां बिलोंग करता है, 60 से लेकर 90 डिग्री नॉर्थ तक बिलोंग करता है। अब इसमें क्लाइमेट क्या होता है, इसमें जो नॉर्मली क्लाइमेट होता है वो लगभग समर टेम्परेचर के हिसाब से बात करें तो 10 डिग्री होता है। इसका मीन विंटर टेम्परेचर की बात करें लगभग माइनस ट्वेंटी से लेकर थर्टी, माइनस थर्टी डिग्री तक रहता है। मतलब एक तरीके से मैं इसका आपको क्या बता रहा हूँ, कुछ चीजें ऐसी बता रहा हूँ जो आपको याद रखना है। जैसे मैंने बोला कि समर टेम्परेचर लगभग कितना है, समर के टाइम टेम्परेचर कितना है इसका, दस डिग्री सेल्सियस है। ये सब आपको लिख लेना है, अगर आपको याद नहीं रहता ये सब चीजें दिमाग में तो आपको कहीं ना कहीं लिख लेना है। एक नोटबुक निकाल लो, फटाक से एक पेज निकाल लो और जो मैं चीज बता रहा हूँ वो लिख दो। कुछ चीजें मुंह से भी बोल रहा हूँ क्योंकि हर चीज लिखना प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं। आपको पता है कि जितना मैं वर्ड्स बोलता हूँ, इतना फास्ट बोलता हूँ, उसको मैं लिखाने जाऊंगा तो एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे का लेक्चर बन जाएगा। उतना हम आपको नहीं देना चाहते। हम चाहते हैं कि पंद्रह से बीस मिनट का लेक्चर हो जिसमें आपको वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन मिले। बस थोड़ा अपनी तरफ से भी आप जब मोबाइल या फिर आपके लैपटॉप स्क्रीन या फिर जो भी स्क्रीन पे आप हमारे वीडियोस देख रहे हो, ठीक है, उसके साथ में आप एक एक पेन ले लो, एक पेंसिल ले लो और एक नोटबुक ले लो, तो देखो कितना एफिशिएंसी आपकी बढ़ जाएगी। आपका नोट साथ में प्रिपेयर हो जाएगा और बाद में उसको जब देखोगे ना आप, वीडियो देखने के बाद जब बाद में पांच मिनट बाद में वापस से उसको देखोगे ना तो आपको हर चीज क्लियर हो जाएगा। हाँ सर ने ये ये पढ़ाया, मुझे ये ये याद हो गया, ये करके देखो बहुत डिफरेंस आएगा। तो समर के टाइम दस डिग्री और वही विंटर के time minus thirty minus twenty degree के आसपास ये फ्लक्चुएट होता है। माइनस ट्वेंटी से माइनस थर्टी डिग्री तक इसका फ्लक्चुएशन होता है। रेनफॉल की अगर बात करें पच्चीस से तीन सौ एम एम का रेनफॉल जो है होता है और नॉर्मली इसको माना जाता है बहुत ही गुड रेनफॉल एक तरीके से आप बोलूं। और इसका जो क्लाइमेट है वो थोड़ा चिल रहता है, कोल्ड क्लाइमेट रहता है। अब नेक्स्ट यही टुंड्रा रीजन की अगर हम लोग एक तरीके से नेचुरल वेजिटेशन की बात करें तो इसमें नेचुरल वेजिटेशन जो है वो छोटे छोटे घास उगते हैं, इसमें शॉर्ट फ्लावर्स हम लोग बोल सकते हैं, शॉर्ट ग्रासेस जो है फ्लावर्स उगते हैं इसमें, झाड़ियां जिसको श्रब्स बोलते हैं हम लोग, श्रब्स, ठीक है, ये आपने सुना होगा। तो झाड़ियां जो होती हैं श्रब्स वगैरह इसमें उगते हैं। ये सब छोटी छोटी चीजें जो है बता सकते हो, क्योंकि बोलने के लिए तो इसमें बहुत सारी चीजें हैं, मैं सब आपको बताऊंगा तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। बाकी चीज आप सिलेबस से देख लेना, अपनी बुक से देख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बहुत सारी चीज लिखी हुई है। लेकिन कहने का मतलब क्या है, जो इंपॉर्टेंट है वो बता रहा हूं। तो इसमें छोटी छोटी झाड़ियां उगती है ऐसे माहौल में, यानी टुंड्रा जो रीजन है सिक्सटी फाइव से नाइनटी, सिक्सटी से नाइनटी डिग्री का जो रीजन है, ये वाला ऊपर वाला जो रीजन है, इसमें झाड़ियां उगती है, फ्लावर्स उगते हैं छोटे छोटे, ठीक है ना। लाइकेंस और मॉस, लाइकेंस क्या होता है ये चीज आपको ध्यान में रखना। लाइकेंस मतलब होता है ये एक तरीके से मिक्स होते हैं किसके, एल्गी और जो फंगस होता है इसका मिक्सचर होता है। ये क्या होता है, एल्गी, आपको पता है ना, एल्गी काई बोलते हैं हिंदी में, और फंगस तो आपको पता ही है। तो एल्गी और फंगस को जब एक साथ आप मिला दोगे, ठीक है, मतलब हम लोग नहीं मिलाएंगे, वो नेचुरली मिलता है, दोनों आपस में एक तरीके से सिम्बायोटिक न्यूट्रिशन कर लेते हैं, तो ये लाइकन्स बनता है। तो लाइकन हो गया, मॉस हो गया, कुछ एक कैटेगरी है फंगस का। तो इस प्रकार के जो चीजें हैं नेचुरली वो उगते हैं उस रीजन के अंदर, ठीक है। एनिमल लाइफ की अगर हम बात करें, एनिमल में रेनडियर वगैरह जो होते हैं, आपको पता है ना, हिरण होते हैं, हिरण, लेकिन उसके ऊपर सींग होते हैं, आपने देखा होगा, ठीक है। <coughs> तो रेनडियर वगैरह हो गए, पोलार बियर्स होते हैं, क्योंकि थोड़ा सा चिल्ड क्लाइमेट होता है वहां पे, थोड़ा ठंडा क्लाइमेट होता है ना, माइनस ट्वेंटी से माइनस थर्टी डिग्री, मतलब ठंडा क्लाइमेट है, तो वहां पे पोलर बियर बहुत ज्यादा देखे जाते हैं। लोमड़ी जिसको फॉक्सेस बोलते हैं, ठीक है ना। फिर जो नदी होती है, जो समुद्र होते हैं, वहां पे वॉलरस वगैरह जो होते हैं, वॉलरस हो गया, ठीक है ना, स्कैल हो गया, ये सब टाइप के एनिमल्स देखे जाते हैं। और जो एनिमल्स होते हैं उनके शरीर पे ज्यादातर मोटे बाल होते हैं, जैसे पोलर बियर, पोलर बियर आपने देखा है कितनी मोटी थिक स्किन होती है, चमड़ी बहुत मोटी होती है। क्यों होती है? क्योंकि ठंडे रीजन में अगर पतली चमड़ी वाले एनिमल होगा तो, तो मर जाएगा, ठंडी इतनी पड़ती है। तो ऐसे माहौल में, और आपको पता है ये रीजन में ज्यादातर क्या है, अंटार्कटिका रीजन है, तो ऑब्वियसली बहुत बर्फ पड़ता है वहाँ पे, तो इसके लिए वहाँ पे जो एनिमल्स है वो पोलर बियर वगैरह टाइप के और थिक चमड़ी वाली, मोटी चमड़ी वाले और थिक ऊपर बाल भी होते हैं शरीर के ऊपर, उस प्रकार के एनिमल ज्यादा रहते हैं यहाँ पे। क्लियर है। और ह्यूमन लाइफ की बात करें, ह्यूमंस क्या करते हैं वहाँ पे, तो बेसिकली वहाँ पे जो फिशिंग वगैरह ज्यादा चलता है वहाँ पे, एक तरीके से आप लो, लोग टेंट बना के इग्लू बोलते हैं ना, इग्लू सोने का जो, सोने बोल रहा हूँ माफ करना, स्नो का, ठीक है, स्नो का आपने देखा होगा इग्लू, ठीक है ना, इग्लू होता है, तो नॉर्मली स्नो का बनाया जाता है उसको, ठीक है। अब उसके बाद अगर बात करें, लोग अलग अलग तरीके से वहाँ पे रहना पसंद करते हैं और पॉपुलेशन जो है बहुत स्पार्स है, यानी बहुत ही कम है, बहुत कम लोग वहाँ पे रहते हैं। तो इस प्रकार की जो छोटी छोटी चीज़ें हैं वो आपको याद रखना है। और ऐसे ही there are so many reasons, पूरे अर्थ के ऊपर कंसिडर करेंगे तो लगभग छह से सात प्रकार के तो रीजन है खाली। तो हम कोशिश करेंगे आज दो से तीन रीजन एटलीस्ट आपको मैं बता पाऊँ, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, आराम आराम से पढ़ेंगे, कोई घाई नहीं है आप लोग को। ऑलमोस्ट छठा चैप्टर पर आ चुके हैं, आने वाले कुछ वन मंथ के अंदर, देखो अभी दिसंबर चल रहा है, वन मंथ के जनवरी के अंदर आपका पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा, जो कि मार्च अप्रैल तक जाना चाहिए। तो हम लोग बहुत आगे चल रहे हैं और बाकी साइंस मैथ्स तो पूरा कंप्लीट है, आपको जो चैप्टर देखना है जाके देख सकते हो, सब चीज कंप्लीट है, पहले से अपलोड करके रखा हुआ है हमने। यही तो खासियत है हमारे चैनल की, हमने बहुत काम पहले से ही करके रखा है आप लोग के लिए, इतना पूरा साल भर मेहनत करके वीडियोस बनाए हैं, मोर देन फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टीन हंड्रेड वीडियोस हमारे चैनल पर प्रेजेंट है, जाके चेकआउट तो करो एक बार यार, पता चलेगा आपको, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया पहला पार्ट जिसका नाम था टुंड्रा रीजन, ठीक है ना। अब हम लोग एक और रीजन की बात करेंगे जिसका जो नाम है वो है टाइगा रीजन। ये काफी ज्यादा क्वेश्चन पूछता है टुंड्रा के ऊपर और टाइगा के ऊपर, ये दो रीजन जो है पहले दूसरे, ये दोनों के ऊपर काफी ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, किस प्रकार के एनिमल्स है, किस प्रकार के वेजिटेशन है, किस प्रकार के ह्यूमन रहते हैं, लोकेशन कहां से कहां है। तो ये जो टाइगा रीजन जो है ये आता है पचपन से लेके पैंसठ डिग्री तक, ठीक है ना, पचपन से लेके पैंसठ डिग्री। और यहाँ पे मैं एक छोटा सा करेक्शन ये करना चाहूंगा कि टुंड्रा एक्चुअल में लोग सिक्सटी टू नाइंटी बोलते हैं, लेकिन exactly syllabus point of view अगर मैं बताऊं तो सिक्सटी फाइव से नाइंटी डिग्री तक है, तो इसको आप थोड़ा सा करेक्ट कर सकते हो, ठीक है, सिक्सटी फाइव से सिक्सटी फाइव से नाइंटी डिग्री तक। अब सिक्सटी फाइव तक, सिक्सटी फाइव से लेके नाइंटी तक क्या था, टुंड्रा रीजन था। उसके पहले पचपन से लेके, उसके पहले पचपन से लेके, यहां पे मैं लिखता हूं फिफ्टी फाइव, तो 55 डिग्री से 65 डिग्री तक, यानी कि समझ लो ये वाला पार्ट, ये वाला जो हिस्सा है पूरा नॉर्थ में, यानी कि टाइगा रीजन क्या है, 55 डिग्री से लेके नॉर्थ से लेके 65 डिग्री नॉर्थ तक, ये जो रीजन है इसको हम लोग टाइगा रीजन बोलते हैं। ये वाला हिस्सा दिख रहे हो, ये जो मैंने शेडिंग किया, हाईलाइट किया हुआ है, ये जो हिस्सा है इसको हम लोग बोलेंगे टाइगा रीजन। और इसमें क्या होता है, टेम्परेचर की अगर हम बात करें, ठीक है, टेम्परेचर की अगर हम बात करें तो ये 15 से 20 डिग्री तक समर में होता है, ठीक है ना, 15 से लेके 20 डिग्री जो है समर में होता है इसका टेम्परेचर, यानी कि नॉर्मल टेम्परेचर जो है बहुत ज्यादा गर्मी भी नहीं है और बहुत ठंड भी नहीं है, एक एवरेज टेम्परेचर माना जाता है इसको। विंटर टेम्परेचर कभी-कभी जीरो डिग्री के नीचे गिर जाता है, जीरो डिग्री सेल्सियस के विंटर टेम्परेचर नीचे गिर जाता है, मतलब फ्रीजिंग पॉइंट के नीचे, मतलब बर्फ जरूर गिरता होगा इसमें ठंडी के दौरान बर्फ जरूर गिरता होगा। और साथ ही में जो रेनफॉल है ये भी लगभग 300 से 500 एमएम तक रेनफॉल होता है, 300 से लेके 300 से लेके 500 एमएम तक इसका रेनफॉल होता है, मतलब हैवी रेनफॉल होता है एक तरीके से आप बोल सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया। और विंटर में अक्सर स्नोफॉल जो है वो देखने मिलता है इस वाले रीजन में। फिर साथ ही में वेजिटेशन की बात करें, कौन कौन से टाइप के यहाँ पे पेड़ पौधे देखने मिलते हैं, तो कोनिफरस फॉरेस्ट, आपको पता है ना, कोन वाले इस प्रकार के ऐसा शेप होता है, ऐसे वाले पेड़ होते हैं ना, झाड़ियां, ऐसे वाली शेप के। क्रिसमस ट्री आपने देखा है, ठीक है, क्रिसमस ट्री, देवदार ट्री, उस प्रकार के पेड़ बहुत ज्यादा देखने मिलते हैं। पूरा का पूरा जंगल फॉरेस्ट जो है उसी प्रकार का होता है। सबसे बड़ा रीजन यही है उस प्रकार के पेड़ होने का, क्योंकि यहाँ पे बर्फ गिरता है, और आप जानते हैं जहां पे बर्फ गिरता है उस प्रकार के पेड़ आपको अक्सर देखने मिलते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताता हूँ पर्सनल एक्सपीरियंस जो मैंने देखा है, मैं अभी रिसेंटली मनाली गया था, उसका व्लॉग भी मैंने डाला हुआ है, व्लॉग देख लेना, उसमें बहुत सारे पेड़ आपको दिख जाएंगे वैसे उस प्रकार के, ठीक है। तो हम जब मनाली गए थे तो वहां पे अक्सर हिमालय जो है वो हिमालय रीजन में, आ, हिमाचल प्रदेश में अक्सर स्नोफॉल होता है ठंडी के दौरान, ठीक है ना, अक्सर नॉर्मल सीजन में भी स्नोफॉल होता है। तो वहां पे स्नोफॉल जब होता है तो जब पेड़ के ऊपर गिरता है तो वो उस प्रकार से होना चाहिए कि वो स्लाइड करके नीचे हो जाए, इसीलिए उसका जो शेप होता है कोनिफरस शेप होता है, ज्यादातर नेचुरल है एक तरीके से, हमने बनाया नहीं लेकिन ऑटोमेटिकली देखो नेचर का क्रिएशन कितना बेहतरीन है, तो उस प्रकार से होता है, ठीक है। बहुत सारे जो पत्तियां होती है, जो लीव्स होती है, वो काफी ज्यादा नैरो होती है, पतली होती है, पॉइंटेड होती है, ब्रांचेस सॉफ्ट होते हैं, ठीक है ना, बहुत ज्यादा। और स्प्रूस, पाइन, ठीक है ना, फिर रेडवुड, इस प्रकार के जो पेड़ है वो अक्सर देखे गए। फिर एनिमल लाइफ की अगर बात करें, इस रीजन के अंदर एनिमल में नॉर्मली उनके ऊपर जो है, जो भी एनिमल्स होते हैं उनके ऊपर सॉफ्ट फर होते हैं, यानी कि थोड़े थोड़े मतलब बाल वगैरह अच्छे होते हैं, सो that वो ठंडी से बच सके उस प्रकार, ठीक है। जैसे कि सिल्वर फॉक्स होते हैं, मिंक्स होते हैं, बियर होते हैं, भालू वगैरह, इस प्रकार के जानवर काफी ज्यादा देखने होते हैं। और इस यहाँ, यहाँ पे इस रीजन में पॉपुलेशन की अगर बात करें तो पॉपुलेशन भी काफी ज्यादा कम होता है, ठीक है ना, एज कंपेयर टू इससे थोड़ा ज्यादा होता है, टुंड्रा से थोड़ा ज्यादा होता है, लेकिन फिर भी कम बोल सकते हैं हम लोग, ठीक है ना। एंड साथ ही में इनका जो मेन ऑक्यूपेशन है वो शिकार करना, हंटिंग करके वो लोग खाते हैं ज्यादातर, ठीक है ना। एग्रीकल्चर वगैरह का बहुत ये बात है, ठीक है। कुछ छोटे मोटे जो चीज़ें हैं, छोटे मोटे एग्रीकल्चर जो कर सकते हैं वो लोग, खेती बाड़ी वो कर सकते हैं, उस प्रकार के जो इंसान है वहां पे बसते हैं, एनिमल्स के साथ में जो चीज़ें हैं वो होती है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ भी आपको बहुत ही इजीली अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं जो कि तीसरा हमारा रीजन रहेगा आज के डेट का, थर्ड। अब थर्ड रीजन क्या हो सकता है? टुंड्रा रीजन हमने बता दिया, टाइगर रीजन बता दिया, तो एक और बहुत ही बेहतरीन रीजन है जिसको हम लोग बोलते हैं ग्रासलैंड। क्या बोलते हैं दोस्तों?
ग्रासलैंड। अब ये जो ग्रासलैंड है इसको एक और नाम से जाना जाता है जिसको स्टिप्स एंड पेरीज कहते हैं, ठीक है। तो वो चीज आपको ध्यान में रखना है। अब ग्रासलैंड की बात में लोकेशन के हिसाब से बात करूं, जैसे इसका क्या था सिक्सटी फिफ्टी फाइव से सिक्सटी फाइव था, इसका सिक्सटी फाइव से नाइन्टी था। देखो एटलीस्ट कुछ याद रहना न रहे, लेकिन आपको एटलीस्ट लोकेशन याद रखना है, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज है लोकेशन याद रखना कि कौन से लोकेशन में कौन सा रीजन आता है, क्योंकि चैप्टर में ही रीजन है, रीजन याद रखना सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। तो ये जो रीजन है ये आता है तीस से लेके पचपन तक, ठीक है, तीस से लेके पचपन तक। तो समझ लो यहाँ पे मैं थर्टी डिग्री लिखता हूँ, तो थर्टी डिग्री से लेके फिफ्टी फाइव डिग्री, यानी कि ये पूरा जो रीजन है इसको मैं इस प्रकार से शेड करता हूं। ये जो पूरा रीजन है, ये पूरा रीजन थर्टी से फिफ्टी फाइव डिग्री, देखो थर्टी से लेके फिफ्टी फाइव डिग्री तक का जो रीजन है नॉर्थ में, ये पूरा का पूरा रीजन ग्रासलैंड कहलाएगा, ठीक है। लोकेशन आपको याद रह जाएगा ये चीज। और इसमें क्लाइमेट की अगर हम बात करें तो समर में अराउंड 27 डिग्री, यानी कि अच्छा खासा टेम्परेचर है यहाँ पे, 27 डिग्री सेल्सियस समर में होता है, यानी थोड़ी बहुत गर्मी अच्छी खासी पड़ती है यहाँ पे, ठीक है। विंटर में वही चीज जीरो डिग्री के नीचे आ जाएगा विंटर में, काफी कम, यानी कि स्नोफॉल होने के चांसेस है यहाँ पे। साथ ही में रेनफॉल भी जो है वो लगभग 400 mm से लेके 600 mm तक रेनफॉल होता है, यानी रेनफॉल भी काफी ज्यादा अच्छा माना जाता है यहाँ पे इस रीजन में, रेनफॉल भी जो है बहुत ही अच्छी तरीके से होता है। एंड साथ ही में अगर इसके हम लोग वेजिटेशन लाइफ की अगर बात करें, यानी कौन से पेड़ पौधे टाइप के उगते हैं यहाँ पे, तो छोटे छोटे घास वगैरह काफी ज्यादा देखने मिलते हैं, क्योंकि नॉर्मली आप नाम में देख सकते हो ग्रास लैंड है, यानी कि घास वाली जमीन है पूरी, ग्रास लैंड। तो यानी कि इसमें जो घास है वो उगते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा बड़े नहीं उगते हैं, छोटे छोटे ग्रास जो है उगते हैं। खासकर विंटर्स में आप देखोगे तो ग्रास जो है विंटर के वजह से एक तरीके से सूख भी जाते हैं, ठीक है ना, ड्राइड ग्रास हो जाते हैं उसमें, ठीक है। और बहुत ज्यादा हरियाली आपको देखने मिलती है, मतलब दूर दूर तक आपको एक ग्राउंड दिखेगा जिसमें बहुत सारे घास है, इस प्रकार की जमीन आपको देखने मिलेगी यहाँ पे, ठीक है ना। और यहाँ पे बहुत सारे अलग-अलग टाइप के पेड़ भी जो आपको पॉपलर ट्री हो गया, ट्री हो गया, ठीक है ना, एल्डर ट्री हो गया, यहाँ पे ये सब चीज़ आपको देखने मिल जाती है ग्रासलैंड के अंदर। फिर वही एनिमल्स की अगर बात करें, कौन से टाइप के एनिमल्स इसके अंदर रहते हैं, जैसे कि घोड़े वगैरह होते हैं, हॉर्सेस, डॉग होते हैं, डियर होते हैं, नॉर्मली हिरन जो होते हैं हम लोग जिसको बोलते हैं वो होते हैं, ठीक है ना, वॉल्फ्स होते हैं, यानी कि जो हम लोग क्या बोलते हैं, भेड़िया, भेड़िया जो बोलते हैं ना, वुल्फ, ठीक है ना, उस प्रकार के एनिमल भी यहाँ पे देखने मिलते हैं। बट कुछ यहाँ पे एनिमल लाइफ के अलावा ह्यूमन लाइफ के होने की वजह से यहाँ पे जो डोमेस्टिक एनिमल्स है इसका भी पालन किया जाता है। जैसे कि डोमेस्टिकेशन काफी ज्यादा होता है यहाँ पे, लोग भेड़ को पालते हैं, शिप्स होते हैं, गोट होते हैं, बकरी उसको पालते हैं लोग, घोड़े को पालते हैं, खच्चर डोंकी उसको पालते हैं ताकि सामान को इधर से उधर कर सके। तो इस प्रकार की एनिमल लाइफ यहाँ पे होती है। और वही अगर ह्यूमन लाइफ की बात करें, इंसान की बस्ती कैसी है यहाँ पे, तो यहाँ पे जो मेन ऑक्यूपेशन है वो है रियरिंग ऑफ एनिमल्स, यानी कि देखो अभी शिप को पाल रहे हैं तो शिप का वो वूल निकाल सकते हैं, जो ऊपर उनका जो होता है ना कवच, ऊल, जिससे आपके स्वेटर्स वगैरह बनते हैं, ऊल आपको पता ही है, तो ऊल निकालते हैं, रियरिंग करते हैं एनिमल्स के, ठीक है ना, मेन उनका ऑक्यूपेशन ये है। फिर नॉर्मली कुछ लोग हैं वहाँ पे टेंट वगैरह में रहते हैं, अपना जो बस्ती है वो बना के टेंट में बना के रहते हैं, ठीक है। और नॉर्मली कुछ कुछ लोग ऐसे हैं जो काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ गए हैं, तो वो लोग अपने पक्का मकान बना के रहने लगे हैं, ठीक है। फिर वहाँ पे जो एग्रीकल्चर वगैरह है वो गेहूँ वगैरह उगाते हैं, वीट वगैरह उगाते हैं। तो इस प्रकार की चीज़ें जो है वो देखी जाती है किसके अंदर, आपके ग्रासलैंड रीजन के अंदर। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज़ भी आपको बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। ओके दोस्तों, क्लियर है? ओके, तो ये हो गया हमारा कौन सा रीजन, ग्रासलैंड रीजन। तो अब मैं क्या करूंगा दोस्तों, देखो हम यहाँ पे 30 डिग्री तक पहुंच चुके हैं, बट इसके आगे के बहुत सारे रीजन है, तो एक ही लेक्चर में कवर करना it is like next to impossible, ठीक है ना। एक ही लेक्चर में हम कवर कराएंगे और पहला ही लेक्चर पढ़ रहे हो ना इस चैप्टर का, तो पहला ही लेक्चर पढ़ रहे हो तो हम आराम से जाएंगे, तीन चार लेक्चर लगेंगे, ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएंगे, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैं चाहता हूँ लेकिन आप थोड़ा थोड़ा पढ़ो, क्योंकि मैं एक ही बार आपको एक ही बार पूरा नहीं दे दूंगा कि एक ही बार मैंने आपको चार किलो खाना दे दिया कि खा के पेट भर लो, यार थोड़ा थोड़ा रोज खाओगे ना तो फिट रहोगे, ठीक है। तो उस प्रकार का हम क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं। तो मैं इसी के साथ आज का जो वीडियो है मैं दोस्तों समाप्त करना चाहूंगा और आपको फिर से याद दिलाना चाहूंगा कि हमने टोटल तीन रीजन पढ़े हैं लोकेशन वाइज, थर्टी से फिफ्टी फाइव ग्रासलैंड, फिर फिफ्टी फाइव से सिक्सटी फाइव ताइगा, फिर उसके और ऊपर जाओगे तो सिक्सटी फाइव से नाइंटी क्या है ये वाला रीजन, टुंड्रा रीजन। तो ये रीजन में क्या थे, किस प्रकार के एनिमल है, किस प्रकार के प्लांट्स है, किस प्रकार के ह्यूमन बींग्स रहते हैं, क्लाइमेट कैसा रहता है, क्या लोकेशन है, ये सब चीज हम लोग ने कवर कर लिया है। और आगे के जो भी रीजंस आएंगे धीरे धीरे हम लोग कवर करेंगे हमारे अगले लेक्चर में, यानी कि लेक्चर नंबर टू आपके लिए जल्द से जल्द लेकर आ जाऊंगा, आपको चिंता नहीं करना है, बस बने रहना हमारे साथ, हर चीज आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। आपको बस हमें कॉमेंट करके बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा है, अपनी राय और सजेशन जरूर से कॉमेंट करना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर करो दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.